तो कैसे हैं आप सबी बहुत टाइम से वीडियो शेयर नहीं कर पाई थी बहुत गर्मी हो चुकिया गाई इस बार ना चादा 15 साल हो गया शायद हम नी तनी गर्मी कभी भी नी देखी थी सोलन में बटी सबार बहुत ही जादा गर्मी है सबी चगह भी लगी हुए और उसके अज बारिश होई काफी टाइम के बाद तो मुसम थोड़ा सा अच्छा है तो मैंने सोचे वीडियो शूट कर लेती हूँ और जो हमने चाप्टर शुरू किया था बीच में अगर आप लोग को याद हो तो मैं उसमें रक्षम की बोली सिका रहे थी तो आपको जैसे पहले बता दिया था मैंने कि रक्षम की बोली सिखते हो तो चित्कुल के आपको कोई भी मले तो उनके साथ भी अपसी लेंग्विज में बात कर सकते हैं वह आमारा सीम है बाखी उस वीडियो में जादा लोगों ने इंड्रस नहीं दिखाया था सिखने के लिए बट कोई बात मे मेरा काम है सिखाना बाकि चलो कभी ना कभी तो आप भी बोलोगी कि चलो ठीक है अच्छा है हमेरी सीखना है तो चलिए उसी चाप्टर को दुबारा से शिरू करते हैं और सेकंड चाप्टर आप लोगों को सिखाने चाहरे हूँ आज के वीडियो में मैं कुछ ऐसी बाते बत तो हम सिखने चाहरे हैं रिष्टो के नाम समझने के लिए जैसे ममी पापा दादा दादी को क्या बोलते हैं ममी को आमा बोलते हैं और ममी भी बोलते हैं पापा को पापा या फिर आउ बोलते हैं लोकल लैंग्विश में आउ बोलते हैं और चाची को या मासी को हम सामा बो प्लस आपका अपी भी बोलते हैं, कई जगों पे आयो भी बोलते हैं, मामी जी, बुआ जी को इने बोलते हैं, भाबी या फिननत दोनों को हम बोरे बोलते हैं, भाबी होंगे उनको भी बोरे बोलते हैं, जीजा जी और साली उनको बोईसा बोलते हैं, और आपके कोई दोस्त होंगे तो इसको हम हमारे जो दोस्त हैं उनको हम कॉनिस या ओमे बोलते हैं तो आई होप आप लोगों को ये वीडियो जरूर पसंद आई होगे तो वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए मिलते हैं दुबारा तब तक के लिए बाए